आज का वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए होने वाला है जिनको बिल्कुल भी आई मेकप करना नहीं आता और वो जस्ट अभी स्टार्टी कर रहे हैं आपने कभी भी eyeshadow palette purchase की होगी ना आपने देखा होगा कि इस तरीके का एक applicator हर palette में आता है जो कि कलर अप्लाई करने के लिए दिया होता है तो इसी applicatorसे आज में आज में आपको आई मेकप करना सिखा होगी सबसे पहले हम eye के corner पर tape लगा देंगे कुछ इस तरीके से और कई लोग पूछते हैं कि हम कौन सा tape लगाएं तो हम या तो shallow tape लगा सकते हैं या फिर या paper tape लगा सकते हैं क्योंकि इसमें ज्यादा glue नहीं होता और इस skin को हम नहीं करता है इसके बाद हम आई बेस बनाएंगे कुछ इस तरीके से और आई बेस बनाने के लिए आपको हमेशा concealer लेना है आपको foundation अवाइड करना है एक चोटे beauty blender के help तो हम इसको blend कर देंगे एन इसके बाद हमारा main काम स्टार्ट हो जाएगा हमेना black color का eyeshadow लेना है इस applicator पर और outer corner में जि इसको जो है second line यहां पर drag कर देंगे अब हम क्या करेंगे धीरे-धीरे darker से lighter की तरफ आएंगे colors में अब जब सबसे पहले हमने black लगाया फिर हमने dark brown तो अब हमारा number आएगा light brown का and inner corner में जो बचा कुछ है space बचेगा वहां पर अपने dress के matching हम सिमरी color अप्लाइग कर देंगे अब हम क्या करेंगे इन colors को ब्लैंड करेंगे आपस में तो मैं inner corner से blend करना start करी हूँ और आप जो है inner से blend करना start करें बट जो brush आपने simmer blend किया है ना जिस brush से उस brush से आपको बागी color blend ने करना है क्योंकि simmer एक ऐसी चीज़ है ना चाहे वो थोड़ा सा भी लग जाए फिर वो जो है simmery effect देगा and black color को आपको काफे patiently blend करना है क्योंकि blend करते करते कई बार क्या हो जाता है कि black color ना पूरा फैल जाता है तो जब हमने यहां पर चार color apply किये हैं तो हमारी blending इतनी अच्छी होनी चाहिए कि यह चारो के चारो color हमें visible होने चाहिए visible होने का मतलब क्या है कि blended look हो तो ब्लेंडिंग आपके जितनी अच्छी होगी आई मेकप आपका उतना ही अच्छा और प्यारा लगता है तो कुछ इस तरीकी से हमने यहां पर इसको ब्लेंड किया अब इसके बाहर की जो हार्श लाइन है उसको भी ब्लेंड करना होता है हमें क्योंकि मुझे ऐसे करने के बाद यहां पर एक लाइन क्रियेट हो जाएगी तो इस लाइन को हम क्या करेंगे आई लाइनर से कवर करेंगे अभी यह काफी अनिवन लग रहा होगा ना आपको लेकिन जैसे आप फेस का बेस बनाओगे और आई मेकप को कम्पलीट करोगे तो यही लोग इतना प आपकी खुद की आइस पर अपना हाथ सेट हो गया तब आपको कोई दिक्कात नहीं होती आप जो है हमेसा अच्छा लाइन लगा सकते हो तो मैं यहां पर थोड़ा सा कंसीला लगाऊंगी ताकि यहां पर कलर अन इवन ना लगे और इसको जो है एक छूटे ब्यूटी ब्ल कर सकते हैं अब में फॉल्स आइलैस सेह टिय। लगा दी है और आ애व लाइसस लगाने के बाद हम क्या करेंगे कि lower lash line में या कि हमारी यह वाट कलर का ≅प्लाइएक लाइन जपा लाइन पर बीच कलर के रवाजल का ≅पने लाइन पर लुपार ट्रेड में चल्राब यह क काजल बहुत जादा ट्रेंड में है लोग लैसे को भी मस्कारा अप्लाई करेंगे कुछ इस तरीके से एन काजल लगाते ही हमारा जो लुक है वह बहुत ही प्रीटी लगेगा देख सकते हैं आप यहां पर कितना सुंदर आई मेकप लग रहा है और ऐसे लग भी नहीं है कि हम आप इसको डेफिनेटली ट्राइ करें एंड ट्राइ करने के बाद मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको यह आई मेकप कैसा लगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तब तर आप